हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back. ये है बैटल ग्राउंड का एक और एपिसोड। यहाँ पे शुरू करने से पहले बैटल ग्राउंड सीजन टू खेला था मैंने, उसके कुछ REWARDS है जो कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। मुझे बैटल ग्राउंड सीजन टू खेलने पे क्या रिवॉर्ड मिले थे, मैंने सारे के सारे सोलो माइलस्टोन और हमारे अलायंस ने फोर्टी फाइव लाख माइलस्टोन तक कंप्लीट किया था। सोलो माइलस्टोन करने पे I think forty signature stone मिले और दस हज़ार, मुझे नहीं पता किसके कौन से कंप्लीशन के, लेकिन बैटल ग्राउंड सीजन टू के REWARDS ये है। यहाँ पे सिग्नेचर सिक्स स्टार स्टोन है एंड यहाँ पे T five C C selector था हमारे को, जो कि हमें सिलेक्ट करना था। एंड अब चलते हैं मैच पे, तो जल्दी से शुरू करते हैं मैच। मैच शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को अपनी हिस्ट्री दिखा देता हूँ। GOLD 1 पे हूँ मैं यहाँ पे एंड ये हिस्ट्री है यहाँ पे मेरी, win win loss win win loss loss win win win. ज़्यादातर मतलब आप समझो कि मैं जीतता भी हूँ, कभी-कभी हारता भी हूँ, लगातार तीन चार मैच हार जाता हूँ, उसके बाद में हाँ दो तीन मैच फिर से जीत जाता हूँ। तो ये हमारी स्ट्रीक है, ये हमारी है। तुमने लो, कुछ लोगों ने मुझको कतई नूब समझ के रखा हुआ है भाई। चलो ठीक है, तो मैं नूब हूँ भाई, हमको खेलना ही ऐसा आता है, आप क्या कर सकते हैं, यही हमारा प्लेइंग स्टाइल है। आप लोग प्रो हो तो प्रो ही रहो। एंड तो जल्दी से शुरू करते हैं। आज फिर से मैं टोकन का ही मैच खेलने वाला हूँ, क्योंकि टोकन का मैच खेलने पे, कंप्लीशन करने पे ज़्यादा पॉइंट्स मिलते हैं। अगर जीत जाते हो तो ज़्यादा ही पॉइंट मिलते हैं, उससे ज़्यादा पॉइंट मिलते हैं। जल्दी से शुरू करते हैं एंड देखते हैं आज का मैच किसके साथ होता है। GOLD 1 पे पहला मैच खेलने जा रहा हूँ मैं, अभी GOLD 1 पे आया हूँ, GOLD 1 पे पहला मैच खेलने जा रहा हूँ। एंड लेट्स सी, देखते हैं कौन हमको मिला है यहाँ पे मैच करने के लिए। हमारा मैच जो हुआ है वो है कॉम 72 के साथ में, प्लेटिनियम क्रूसेडर है, मतलब कि ये बहुत पुराना प्लेयर है जिसके साथ हम मैच कर रहे हैं। लेट्स सी इसके कौन से चैंपियंस हम बैन कर सकते हैं। डूम को मैं डेफिनेटली बैन करने वाला हूँ, क्योंकि सबसे हाई रेटिंग का चैंपियन वही है। डूम करूंगा बैन, टोड करने वाला हूँ बैन, टू स्टार के चैंपियन रखे हैं इसने, I don't know ये हैकर है शायद। डूम बैन करने वाला हूँ, टोड बैन करने वाला हूँ मैं, और किंग पिन टाइम लेगा तो इसलिए मैं इसको भी बैन कर रहा हूँ। बाकी किसी डिफेंडर से मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, आराम से पेल दूंगा सबको। आ, हाँ यही तीन में इसने मेरा किया है बिशप, सुपर स्क्रल और कॉर्ग। बहुत सही डिफेंडर बैन किए मेरे इसने। हमें यहाँ से सैस्क्वॉच लेने वाला हूँ क्योंकि ये टाइम कंज्यूम करता है, जल्दी से मरता नहीं है। लेट्स सी देखते हैं ये क्या लेगा। ये हेल किचन लेगा और किटी प्राइड लेगा, मुझे पता था। हेल किचन भी बहुत अच्छा डिफेंडर है क्योंकि ये प्यूरिफाई बहुत जल्दी कर लेता है, टाइम बहुत लेगा। मैं यहाँ से ओमेगा सेंटिनल लूंगा, अटैकर प्लस डिफेंडर है ये। निक फ्यूरी भी अटैकर प्लस डिफेंडर, दोनों के दोनों अच्छे डिफेंडर अटैकर आ गए हैं मेरे पास। एंड लेट्स सी यहाँ से क्या लेगा। निमरॉड लेने वाला है और मेरे ख्याल डोमिनो लेगा शायद से, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है इसके पास। हाँ ओके, तो डोमिनो को मारने के लिए हल्क बस्टर चाहिए मुझे। वैसे आ, हमारे पास ओमेगा सेंटिनल है, आ, उसके लिए मैं ले सकता हूँ। एपोक्लिप्सी भी रहेगा किटी प्राइड के लिए, और कॉर्वस नहीं, मैं हरकुलिस लेना चाहता हूँ। निमरॉड के लिए सोच रहा हूँ हरकुलिस ले लूँ, हाँ ठीक है रहेगा। एंड लेट्स सी यहाँ से मिस्टर नेगेटिव वेनम है। वेनम अच्छा रहेगा डिफेंडर के लिए क्योंकि काफ़ी सारे बफ्स आएँगे तो जल्दी से पावर गेन होगा। रिच कैट रिचर का नोड है। ओके हम यहाँ से odin लेने वाले हैं डेफिनेटली एंड मैं टेरेक्स लेने वाला हूँ। टेरेक्स बहुत सही डिफेंडर है भाई, मेरे को बहुत सही लगता है क्योंकि बहुत अच्छा ये किल ले लेता है, या तो किल लेगा या तो हेल्थ ज़रूर लेगा। तो यही दो डिफेंडर्स मैं लेने वाला हूँ। एंड हाँ odin तो मैं अटैकर के तौर पे ले रहा हूँ एंड इसने लिया अब यहाँ से ह्यूमन टॉर्च किस काम में आएगा भाई इसको? अच्छा हाँ सेस्कॉच को मारने के काम आ जाएगा ह्यूमन टॉर्च इसको। बट एनीवे let's see देखते हैं पहला डिफेंडर हमें सेलेक्ट करना है। मैं ओमेगा सेंटिनल को नहीं डालना चाहता हूँ। एपोक्लिप्सी को अगर डालता हूँ, इसके बाद निमरॉड है ना? हाँ डाल देते हैं, देख लेते हैं क्या होता है। कोई बात नहीं, देख लेते हैं। एपोक्लिप्सी डाल दिया। Let's see इसका क्या डिफेंडर है। डोमिनो डाला है इसे मैं ओमेगा सेंटिनल लेके जा, लेने, लेके जाने वाला हूँ इसके लिए। ओके मिस्टर नेगेटिव डाल दिया इसने। मुझे नहीं लगता है इसकी अच्छी चॉइस थी ये। मिस्टर नेगेटिव मेरे पास चांस है जीतने का यार। मैं तो हरकुलीस यूज़ करने वाला हूँ। हरकुलीस का एक तो डैमेज ज़्यादा है प्लस इसकी हेल्थ भी ज़्यादा है तो हम हरकुलीस को यूज़ करेंगे क्योंकि हरकुलीस और किसी के लिए मेरे को लगता नहीं है ठीक रहेगा। मुझे पता था ये निमरॉड ही यूज़ करेगा और कोई चारा नहीं था इसके पास। आ, यार मुझे एपोक्लिप्सी को नहीं डालना चाहिए था क्योंकि मैंने गलती कर दी वहाँ पे। स्टार्ट करते हैं मैच को यार। ओके तो गाइज़ यहाँ पे मैंने मैच स्टार्ट हो चुका है। अब मैं जल्दी से जल्दी अपने स्पेशल वन पे जाना चाहता हूँ स्पेशल इंटरसेप्ट देना चाहता हूँ क्योंकि ये इन्वर्जन लगाता है। जब भी ये नॉकआउट होगा ये इन्वर्जन लगाएगा जिसकी वजह से कभी कभी मेरे को लोचा पड़ जाएगा। तो थोड़ा सा रुको यार देखो यार यहाँ पे स्पेशल वन छोड़ दिया। अरे शिट स्पेशल वन पे इन्वर्ट कर देता है सारे के सारे कंट्रोल्स तो थोड़ा वो प्रॉब्लम देती है। लेकिन कोई नहीं, मेरे को will power की मदद से मैं हील ही होता जा रहा हूँ बार बार तो स्पेशल वन इंटरसेप्ट तो दिया हमने काफ़ी तगड़ा। एंड जल्दी से जल्दी स्पेशल टू पे जाते हैं एंड जल्दी से जल्दी ये गेम को ओवर करते हैं। ओके uh, हमारे पास ज़्यादा वो है बफ है तो इसलिए हमारा रिच कैट रिचर की वजह से पावर गेन हो रहा है। और मुझे लगता है ये फाइट ओवर है क्योंकि भाई गया ख़त्म है यार ये हाँ। ओके मैंने हंड्रेड परसेंट पे ख़त्म किया ना। 99.4 परसेंट पे हेल्थ ख़त्म किया है मैंने मैच को और काफ़ी जल्दी मैच ख़त्म किया है। नेक्स्ट डिफेंडर ये मेरे ख्याल से अगर किटी प्राइड लगाता है तो हम लगा देंगे ओमेगा सेंटिनल अटैकर के लिए। अगर हेल किचन लेके आता है तो थोड़ा सोचना पड़ेगा। जीतना तो मैंने ही था, मुझे पता था काफ़ी जल्दी मैंने मैच ख़त्म कर दिया था। अगर ये वेनम लगाता है, वेनम के लिए मैं odin ले जाऊंगा, ह्यूमन टॉर्च के लिए मैं निक फ्यूरी ले जाऊंगा। अगर ह्यूमन टॉर्च लगाता है तो मैं सेस्कॉच लगा दूंगा डिफेंडर में, या तो टेरेक्स लगा देंगे डिफेंडर में। Let's see देखते हैं कि कौन लगाता है ये। मुझे लगाना है कि इसको लगाना है? ओके इसको लगाना है उसके हिसाब से प्लान। ओके इसने डेयर डेवल लगाया है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, टाइम लेगा बहुत ज़्यादा।
हम टेरेक्स को लगा सकते, सैस्कॉच को नहीं लगा सकता मैं, टेरेक्स को लगाने वाला हूँ। शॉक ब्लीड इम्यून है ये, तो डोमिनो काम नहीं करेगी यहाँ पे। किटी प्राइड ले सकता है मेरे ख्याल से, यहाँ तो वेनम किटी प्राइड लेगा मेरे ख्याल से, जहाँ तक मुझे लगता है। वेनम लेगा, किटी प्राइड लेगा। लेट्स सी क्या बंदा सोच रहा है। ह्यूमन टॉर्च मुझे नहीं लगता लगाएगा। हाँ वेनम लिया है इसने, ओके। हम ह्यूमन टॉर्च से मारते हैं, आ, हम मैं निक फ्यूरी लेके जा रहा हूँ क्योंकि ये ये वाला राउंड जीतना है। अगर ये राउंड मैं जीत गया तो मैं जीत गया ना यार, इसलिए सबसे बेस्ट चैंपियन लेके जा रहा हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि हमको डैमेज ओवर टाइम देना है। डेयर डेविल हेल किचन जो है ये मेरा टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम करेगा क्योंकि अपने स्पेशल बार बार छोड़ेगा ये। ओके तो गाइज मैच शुरू हो चुका है। लेट्स सी हम कितना जल्दी ये निपटा सकते हैं, क्योंकि ये प्यूरिफाई भी बहुत जल्दी कर लेता है, तो डैमेज ओवर टाइम तो लाना ही लाना ही था यहाँ पे। एंड ये स्पेशल वन अगर छोड़ता रहा बार बार बहुत टाइम जाएगा और यहाँ पे हारने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। जितना लंबा मैच रहेगा उतना हारने का चांसेस बन जाएंगे मेरे। आई होप कि सामने वाला अच्छा ना खेले वेनम के साथ में। वैसे मुझे लगता है वेनम अच्छा काउंटर नहीं था टेरेक्स का, बट फिर भी देख लेते हैं क्या होता है। हमें तो अच्छा खेलना है यहाँ पे। ओके स्पेशल टू पे अगर जाता है तो भी सही है, क्योंकि स्पेशल टू ज़्यादा टाइम नहीं लेता है स्पेशल वन के कंपैरिजन में। ओके यहाँ पे स्पेशल वन छोड़ दिया अगेन उसने। चलो एक ओपनिंग मिल गई मारने की। हमारे पास टाइम बहुत कम रह गया यार, एक मिनट रह गया और हमने इसकी अभी तक फिफ्टी परसेंट हेल्थ भी नहीं ली है। देख रहे हो आप प्यूरिफाई कैसे कर रहा है वो। स्पेशल टू पे अगेन एक्टिवेट हो गया है वो। एंड फ्यूरी की मदद से, उसका रिच गेट रिचर की मदद से उस पर पावर गेन होता जा रहा है और ये बार बार स्पेशल छोड़ रहा है यार बंदा, बड़ा इरिटेटिंग है मेरे लिए। मुझे पता था यार ये टाइम कंज्यूम करेगा क्योंकि बार बार अपने स्पेशल छोड़ेगा। ये देखो स्पेशल वन इसका बहुत लंबा है, जिसकी वजह से आराम से दो तीन सेकंड आराम से चले जाते हैं। ओके चार सेकंड लेता है इसका स्पेशल वन। भाई चार सेकंड बहुत मायने रखता है इस मैच में, क्योंकि अगर मेरे को ये मैच जीत ये मैच जीतना है सिर्फ, बाकी तो फिर मैं पूरा राउंड ही जीत जाऊंगा ना। ये वाला राउंड जीतना है, बाकी तो पूरा मैच जीत जाऊंगा ना। ओके भाई भाई टाइम बहुत लग गया इसको मारने में, सिर्फ और सिर्फ बीस सेकंड रह गए हैं और जल्दी से जल्दी ख़त्म करना चाहता हूँ मैं अब तो। Four three one and guys ठीक है फोर्टीन सेकंड रह गए थे हमने मार। देखते हैं कितने टाइम में हमने इसे मारा। वन हंड्रेड सेकंड में मारा है हमने इसे, और बंदा तो सामने वाला नॉकआउट हो गया था यार। एक सौ दो सेकंड लगाया उसने भी। ओके मैंने जल्दी कंप्लीट किया मैच एंड गाइस हमने जीत लिया है मैच। तो हमने ये मैच भी जीत लिया है। गाइस मैं आपको अब अपने सोलो माइलस्टोन दिखा देता हूँ कितने पॉइंट्स मैंने कर लिए और अलायंस के भी माइलस्टोन दिखा देता हूँ कितने पॉइंट्स मैंने कर लिए है। यहाँ पे GOLD 1 का पहला मैच हम जीत चुके हैं। जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा था तब तो मैं प्लेटिनम थ्री पे आ गया हूँ एंड ये GOLD 1 का मैच था जो मैंने अभी अपलोड किया है। प्लेटिनम थ्री पे आ चुका हूँ और दो मैच जीत चुका हूँ प्लेटिनम थ्री पे भी। यह अलाहा बैटल ग्राउंड अलायंस का माइलस्टोन ट्वेंटी वन लाख पे आ चुके हैं थर्टी लाख पे नेक्स्ट माइलस्टोन है और मैं एक लाख ग्यारह हज़ार पे आ चुका हूँ। अभी मेरे जो अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ एडिट किया है जब मैंने, तब मेरे एक लाख पच्चीस हज़ार के ऊपर हो चुके हैं पॉइंट्स। Bye bye.
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।